नमस्का दोस्तों शुहागत हैं आप सभी लोगों का और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ओमनी जेल के बारे में इस वीडियो में मिलेगी तो चलिए वीडियो को हम सुरू करते हैं सबसे दोस्तों बाता है इसके मैनुफेक्शर के बारे में तो शिपला फार्मसेटिकल कंपनी इस प्रॉडेक्ट को बनाती हैं अगर हम इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो मार्केट में यह अलग-अलग स्ट सबसे जो पहली है वो लिंसी रोई सेकेड़ डाइकलोफेनेक्स सॉडियम फोर्थ हैं मैं यह सारे अलग-अलग कॉन्टिटी में इसमें मिलेगी होते हैं अब हम दोस्तों बात करते हैं ओमनी जैल को कहां पर उप्योग में लिया जाता है तो ओमनी जैल एक तरह की एन जैस हैं मतलब की दर्द निवारक जैल हैं जो इतने भी परकार के दर्द होते हैं सरीर में वहां पर ओमनी जैल को यूज किया जाता है ठीक है कौन से दर्द होते हैं कि मसल्स लेटे जितने भी परकार के पैन है अगर हमारी मसल्स में हो रहा है तो वहां पर ओमनी जैल को यूज बिमरी है तो वहां पर भी ओमनी जल हैं बहुत ज्यादा फाइदे मनते हैं तो वहां पर अगर किसी पार्ट पर सूजन आ जाती है दर्ध हो रहा है तो वहां पर भी हम ओमनी जल को कर सकते हैं ? और भी लिए फैक है सरीर की जोट वगेरा है जहां पर शरीर में सूजन आ जाती है इंफ्लमेशन होजाता है स्मेलिंग आ जाती है तो वहां पर ओमनी जल हो सकते हैं सूजन को कम करती है।से बात की बारे मैं कि ऑन्नी रुखे तो शनलिक का मेदिकेशन करता हैं ज्यादा मातरा में और यूज कर रहा हैं आप अपला करते हैं और दोस्ते बात करते हैं कि इस ड्रग्स मिली हुए चार परकार की मैंने आपको ड्रग्स बोला है वो कौन-कौन से मेकनिजम उप एक्षन है किस तरह से हमारे सरीर में काम करती है सबसे पहले बात करते हैं लिंसीड ओइल को हम फ्लैक्सिड ओइल भी कहते हैं यह क्या करता है कि मसल्स को स्मूथ करता है रिल है को कम करती है ठीक है ठीक है फज़न को कम करती है फोर्ट इसमय जो है जलन जब होती है यह थंड़क-पर-दाम करता है मसल्स को इस तरह अब दूस्तों बात करते हैं कि ऑमनी-जैल को किस तरह से आपको यूज़ करना दीक है सब्सक्राइं करना झादाने के लिए लेकर आपको जあっ चॉद्या सब्सक्राइब पर तक उसके उपर मालिस करनी है ठीक है क्योंकि यह जैल है जैल को अपले करने के बाद आपको मालिस करना बहुत जरूरी है तभी हमारे टीसू तक यह एपजॉब होगी और हमें दर्द में रिलिप देगी ठीक है तो इसको लगाने के बाद ऐसी चोड़ना नहीं है उसको आ पर आपको हीट उत्पन हो सकती है हीट जन्रेट होगी और भी आपको कॉम्प्लिकेशन देखने को मिल सकते है ठीक है तो किसी तरह का बेंडिज या पट्टी का यूज नहीं करना है ऐसे आपको खुलियर उसको चोड़ देना है ठीक है अब हम दोस्तों बात करते हैं कि ओम ओमनी जल का यूज नहीं करना है नहीं तो उस इसस्तान पर आपको इरिटेशन की प्रोब्लम हो सकती है फाइपो संसेटी विटिविटी के प्रॉब्लम आपको हो सकती है ठीक है अम्नी जल को बच्रों से आपको दूर रखना है अपने हातों को अच्छे तरह के सब्साप क वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप हमारे चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सामने लगे बैल आइकन पर भी क्लिक कीजिए जिससे हमारा आने वाला हरे एक नया वीडियो आप तक पहुंचेगा सबसे पहले जय हिंद वन्देबात रहूं